याँ वीडियो मदे आपन आई ट्या इंस्ट्रक्टर जी सीबीटी टू एक्जाम होना रहे तर त्या एक्जाम साथ ही जे मेकानिकल चे विद्धरते है जन्ना फिटर आणी टर्नर या ट्रेड साथ ही अपलाय करेचा है तर त्यांच साथ ही सरवात महत्वाची आणी मोस्ट फ्रिक्वेंटली आस्ट्य MRCQ ची ही MRCQ सीरीज आपन स्टार्ट करता होद्ग आच्या जे लेक्चर आहे ते लेक्चर नंबर वगाना है ये चामधे आपन जेकाही महत्वाची MRCQ आहे किवा त्याचे रिलेटेड जेकाही कंसेप्ट साहेद्ग जे तुम्हाला सी ब प्रश्न तुम्हाला जशर्स तशें केमा ति कंसिप्स तुम्हाला सीबीटी टू ए एक्जाम मझे तीथे तुम्हाला उपयोगी होती अनि ज़र तुम्हाला सीबीटी टू ची टेस्सीरीज कीमा मोस्ट इंपोर्टन एमसीकी उसेट्स हे एनना एंडरोल करें सासेल तर तुम्ही My Government Track App ही इंस्ट्रोल करूँ शक्ता आप ची लिंग डिस्क्रिप्शन मदे दिले लिया है तसेज टेलिग्राम चैनल ची लिंग सुधा डिस्क्रिप्शन मदे दिले लिया है एनिवे आपन अपला कड़े काय कोर्स साहे ते नंतर पहुया तर स्टाट करूँ आपन आच्चा first question ला तर पहला question अहे What is the name of the process of finishing the drilled hole? ढ้से drilling मतला प्रश्ना है तर तुम्हला process drilling चा drilling मदे जाका ही process आहे तर प्रश्ण काया है What is the name of the process of finishing the drill hole? आप्शन्स आए तर रिमिंग, स्पोर्ट फेसिंग, काउंटर बूरिंग आने काउंटर सिंकिंग यह सर्व प्रोसेस आए यह चा बदल चे महिती तुम्हाला असनगर जेसा है तर यह चा करेक्ट आंसर आए रिमिंग का मतले, the process of finishing the drilled hole मनझे, already drilled के लेला है तर त्याला अपलेला काय करेजे, फक्त finishing करेजे, finish देजे तर आशा process ला आपन मनतो रिमिंग वन बाई वन पहुया आपन, detail मदे की तचार था काय रिमिंग प्रोसेस मनझे काया रिमिंग is the operation of finishing and sizing a hole which has been previously drilled किमा board तर ही आहे definition, रिमिंग ची, तुम्हाला directly definition सुधा विचार ले जाओ शकते कि रिमिंग मनझे काया finishing and sizing of a hole which has been previously drilled किमा board already तो, already आपन drill के लेला है फक्त आपन काय करता आता सद्धा, finishing करतो है किमा sizing करतो है sizing of a hole which has been previously drilled तर तर आला मनता रिमिंग the tool which is used is called as reamer which has multiple cutting edges, ठीके, drilling tool ला कि वा रिमर ला multiple cutting edges आसता आनि रिमिंग चा प्रोसेस मदे जे tool आपन यूस करतो है तला काय मनता आपन रिमर ये थे तुम्हे दोन प्रेशन बनू शकता रिमिंग ची definition आनि रिमिंग मते कुछल तूल आपन यूस करतो त्याचा सोबत साजुन एक महत्वा ची गोश्टो बंजे नॉर्मली दा स्पीड फॉर रिमिंग ओपरेशन विल बी वन थर्ड स्पीड ओफ दे ड्रिलिंग ओपरेशन यह लक्षा ठेवा हापन प्रश्ण विचाला जाओ शब्त की रिमिंग मते स्पीड कीदी आसते तो वन थर्ड ओफ ड्रिलिंग ठीके तो यह क्वेशन चारेक्ट आंसर है यह चैनल एक किमा दोन किमा ग्राइंडिंग वरन एक किमा दोन प्रश्ण विचाला जातील एक्साम मतें तर हे टॉपिक पूर्ण पने तुम्हे प्रोपरली नीट करा question का विचारल है कि what is to be done after dressing the grinding wheel to run concentric, concentric run होना साथ है आपन काया करतो, option प्रहा trueing glazing loading की dressing, काया correct transfer है सेल है अचो option A, आपन काया करतो trueing करतो, so that the grinding wheel should be run concentric, option A, trueing correct transfer है, सरवात आधी आपन पाविया loading मनझे काया, glazing मनझे काया, करन option मध्या है, loading पना है, glazing पना है, dressing पना है, trueing पना है, आपन सरव one by one पाहन ना रहा हो, तर grinding wheels become inefficient due to two main causes, तहला आपन महन तो, loading नहीं तर glazing, inefficient होतो, मनझे तो properly work नहीं करतो, तो दोन रिजन मुल होतो, एक तर loading मुल होतो, आणि एक glazing मुल होतो, तर loading मनझे काया, कि when soft materials such as aluminum, copper, lead are ground, the metal particles get clogged in the pores of the wheel, this condition is called as loading, ते चिटकून जाता, त्या grinding wheel ला, जे soft material छे particles ते चिटकून जाता, त्या process ला आपन मनतो, त्या condition ला मनतो, loading, grinding wheel काया जाला, load जाला, loading जाला थिते, आणि त्याचा मुल होतो, inefficient, त्या grinding wheel जाया, it becomes inefficient, ठीक है, एक त्या loading मनझे काया कड़ाला, तुम्हाला, कि soft material ला आपन जामा ground करतो, ते हमा metal particles get clogged in the pores of the wheel, तया आपन मनतो, loading, आता पावया glazing मनझे काया, when the surface of a wheel develops a smooth and shining appearance, it is said to be glazed, ही definition, दशास तशी एक्जाम मती विचारली जाऊशक्ते की, when a surface of the wheel develops a smooth and shining appearance, it is called as dash dash, it is called as, the grinding wheel is glazed, अपन काया मन तो, glazing जाला, अपन काया मनतो, glazing जाला, this indicates that the wheel is blunt, that is, the abrasive grains are not sharp, का करन ती जाब्रेसिव ग्रेन आसता, तया जी इथे काया जाला, smooth कि माँ, shine surface जाला, shine appearance जाला, तया आपन मनतो, glazing जाला, आपन जाला, तया जाचा मुले, जी जी grinding wheel ते इंफिशेन जाला, आपना साटी, वें सच ग्रिंडिंग wheels आरीagen जाला, आरीज ते तेंडनेंशी तू इक्सुर् एक्सवेटा प्रेशर इन वेल सलीडिये तो एक्सवेटेस के दो थे मां दो य। त्युक्ल्स प्रेशन में तर्ब में दो निज ब्च भीड तो आपिमिल तो दो भीड सब्सक्राइब सब्सक्राइब grinding wheel मुले तच्छा मुले काया होतो fracture of the wheel excessive hitting of the wheel vickering of the bonding of the wheel and brushing of the wheel याला मन्ता glazing दोन terms पाहले लेहता आपन loading मन्जे काया glazing मन्जे काया या दोनी operation मुले कि मा दोनी phenomenon मुले आपला जे grinding wheel आसता ते inefficient होतो आता ताला काय करावो तच्छा solution काया ते तस हो नाए मनून ता dressing dressing मन्जे काया the purpose of dressing is to restore the correct cutting action of the wheel आपन restore काया सा मन्जे जे glaze जाला कि मा जे loading जाला ताला कमी करून परत ताला ओरिजिनल form मा जाना है ताला मन्ता आपन dressing dressing मते नेमका होता काया dressing removes the cloth on the surface of the wheel जे आपन loading मते soft particle जे cloth जाला होते ना ताला remove करतो आपन dressing मते dressing removes the cloth on the surface of the wheel and the blunt grains जे blunt जालेत कि मा smooth जालेत of the abrasives exposing the new sharp abrasive grains of the wheel which can be cut and brought to the sharp to the shape efficiently dressing मन्जे गाया कि जे cloth जाले ले particle जाला काटना कि मा जे blunt जाले ताचावी जे ते new grains वाहे रहे ना जे ने करून परत ते जे grinding wheel आहे आपले efficient वाहला पाये जानी properly cutting वाहला पाये जे proper shape ताचा मिलाला पाये ताला आपन मान तो dressing करना ये खादा grinding wheel ची dressing करना ठीक है dressing मन्जे का purpose काया जास्ट to restore the correct cutting action of the wheel जेवड़े लक्स आटे बाट to restore the correct cutting action मन्जे काया लोडिंग तीथे कमी करना आणी जे ग्लेद जाला कि माँ blunt shape जाला तो ताला नीट करना ताला बंता dressing आथा trueing मन्जे का trueing refers to the shaping of the wheel to make it run concentric with the axis सरवात महत्वात जे कदी-कदी grinding wheel जरी नवी नासला तरी तो concentric नही राथ तो ताचा मुल आप तेला trueing कराव लागते जेने करून grinding wheel is to make it run concentric with the axis when a new grinding wheel is mounted it must be trueed before use trueed करना मन्जे काया कि ताला concentric करना बरोबर axis ओबद the cutting surface of a new wheel may run out slightly due to the clearance between the bows and the machine spindle grinding wheels which are in use also can run out of true due to the uneven loading while grinding जब अनिवन loading होते त्यावलेस सुधा ते run out हो शकता मन्जेस ते concentric रहू नहीं शकत तो त्याचा मुल आप त्रुइंग ही प्रोसेस कराव लागते जने कुरून ते grinding wheel आ है it should run concentric with the axis dressing and trueing are done at the same time तो याला मनाया से trueing trueing मन्जे काया कि basically ते चाएकसिस उबच ते लागा चाहा ड्रेसिंग मन्जे restore कराची ते चाहा प्रोपर्टीज मन्जे जे loading जालेला है ते लागा रिमूव करना कि मा blend स्मूथ जालेला शेप है ते लागा रिस्टोर करना glazing मन्जे माहीते जे स्मूथ आनी शाइणी सर फेस्ट जनरेट होना था या मन्जे तला glazing मनाय चाह अनी loading मन्जे काया soft material चे पार्टिकल जवा चिटकतात कि मा कान्सें ट्रेसिंगा रइस्टीज ते लागाला ट्रेसिंगा ग्रेश्टार करना पाट्रेश्टुच सो option A is the right answer next question what is the name of defect if the surface of the grinding wheel develops a smooth and shining appearance हाग प्रश्न तुम्हाल एला पहेजे video पाउस करा आने सर्वार नी या question चा आंसर देया comment box मदे comment box मदे question 3 चा आंसर कायासल A B C के मादी glazing, truing, loading की dressing काया मन्ता त्याला what is the name of the defect if the surface of the grinding wheel develops a smooth and shining appearance में आत्ता सांग इतले, जमाँ smooth आनी shining appearance ही तो ते महाते कुछल डिफेक्ट आसते की मानते grinding wheel ला काय होता correct answer है option A glazing, glazing होता, आपन आत्तास पहले ला है, इते पहा, glazing मन्जा काया की develop smooth आनी shining appearance, ठीक है correct answer है option A, next question, question number 4, what is the name of the operation producing flat seat on drilled hole, काय करते है अपन, एक flat seat त्याया करते है अपरेशन ला काय मन्तो, drilling मन्तो, drilling मन्तो, spot facing, counter sinking की counter boring, काय मन्ता है अपन, what is the name of the operation producing flat seat on the drill hole, so correct answer है अप्शन B, spot facing मन्तो, आपन, सरवात आधी आपन counter boring पहुया, बेसिकली थोड़ थोड़ similarity है, counter boring आनी spot facing या दोनी process मन्तो, see counter boring मन्जागा, it is an operation of enlargement a hole to a given depth, to house heads of the socket heads, or cap screws with the help of counter bore tool, एक लक्षा अठेवा, counter boring मन्जा काय करना की enlarge करना, जीते enlarge हा शब्दा है तो, तीथे counter boring operation आसता, करन, enlarging करन, of a drilled hole to a given depth, जेने कुर्ण आपन, तीथे socket heads बसुशब्तो, कि मा cap screw बसुशब्तो, with the help of counter bore tool, आनी counter boring मन्ते कुछला tool आपन, counter bore tool, यहा है counter bore tool, आनी यहा है counter boring करना, मन्जी इते आपन, जे socket head cap screws बसुशब्तो, काय करतो है इते फक्त enlarge करतो है, given hole आपन, counter boring, at the cutting end, a pilot is provided to guide the tool, concentric to the previously drilled hole, एक shift हे जासता ना, ताला pilot मत, पाइलेट प्रोवाइड करतो है, जेने कुर्ण ते गरोबर खाली जायला पाए जे, given depth, to guide the tool, concentric to the previously drilled hole, मन्चे ताला guide करतो, आधी चा drill hole मते जाना से ताला guide करतो, कोन करतो, पाइलेट, या वर्ना सुद्धा प्र provided to guide the tool, concentric to the previously drilled hole, तो correct answer असल, पाइलेट, ठीक है, the pilot also helps to avoid the chattering, while counterboring, ठीक है, हे पन लग्षा थेवा, की, chattering सुद्धा अवाइड करतो, पाइलेट, counterbores are available, with the solid pilots, दोन टाइप जे पाइलेट सासता, solid pilots, और interchangeable pilots, the interchangeable pilot, provides flexibility of counterboring, on different diameters of hole, तो basically counterboring, मन्जे काया की, जे already drilled hole आहे, ताला enlarge करना, to a given depth, जेने कुण आपन ती ते socket head के मां, capture के मां, काहे तेरी बाहर fit करो शबतो, ठीक है, ताला मन्दात counterboring, counterboring नावाचे tool आसता ते चामादे, आता spot facing मन्जे काया, की हे पन सिमिलर साहे थोड़ सा, की spot facing is a machining operation, for producing a flat seat for bolt head, bolt head बसो ने साथे आपन काय करतो, flat seat बनो तो, for producing flat seat थे operation लापन आपन, spot facing, की मा, bolt head आसो की मा, washer आसो की मा, nut at the opening of the drilled hole, the tool is called as spot facer, की मा, spot facing tool, आधी counterboring मदे counterboring नावाचे tool होतो, spot facing मदे spot facer, की मा, spot facing tool मन्तो आपन, spot facing is similar to counterboring, except that it is shallower, आधी given depth वर होतो, आपन हे काया आसता, spot facing shallower आसता, tools that are used for counterboring, can be used for spot facing, spot facing as well, जे आपन counterboring, जे tool आपर वापर लो होतो, counterboring करता ना, आपन या spot facing में या spot facing में या यूज करो शक्तो, हे जाला spot facing, ठीके, shallow आसता, आपन या इक depth आसे या depth पर आपन जाऊ शक्तो, ठीके, तो correct answer काया आसे लापला question से, spot facing is a machining operation for producing flat seat for bolt head washer nut at the opening of a drilled hole, question काड़ पा होया, what is the name of the operation producing flat seat on a drilled hole, spot facing, enlarging मंटलास थ, enlarging of a drill hole मंटलास थ, का जालास थ, आंसरी थ, तुम्चे counter sinking, okay, next question, question number five, why precision instruments are made of inverse steel, inverse steel पासुन आपन precision instrument का बनो तो, precision instrument मझे तुम्चे जे gauges सास्ता, vernier height gauges, कि माइक वर्नेर micrometers जे का ही precision instruments सास्ता, तुम्चे आपन inverse steel पासुन अच्छा बनो तो, because of durability, cheaper in cost, surface finishing is fine की least coefficient of expansion, का है correct answer हासल, कि आपन inverse steel पासुन जे instruments आए तुम्चे बनो तो, correct answer महीत आसल, तुम्हें कमेंट पासुन मझे कमेंट करू शकता, question number 5 जे खाही correct answer आसल, तुम्हें question जे option D, because of least coefficient of expansion, मझे temperature चा variations हो बतेज expansion होत नहीं जास्त, तुम्हें आपन inverse steel पासुन अपले precision instruments बनो तो, कारण instrument हाय ते precision आस्ता, कारण आपन थी ते आपन precision measurement करतो, जरते expansion होग लागले, थोड़से temperature चेंज हाला, तुम्हें instrument मधे सुधा, तुम्हें deflection मधे बरस का ही changes यह हो शब्तो, तर तैचा मुले, inverse steel is having least coefficient of expansion, that is why, precision instruments are only made with the inverse steel, क्योंवा stainless steel, ठीक है, जस्ती के example है, vernier micrometer are made up of inverse steel, vernier height gauge is also made up of inverse steel, क्योंवा stainless steel, so correct transfer is option D, next question, question number 6, what is the name of the gauge, exam में तुम्हाला आशा figure सुधा देले जातिल, आणि विचार ले जातिल की, हे या figure से नाव कहाए कि मा, एखादा थितले figure मतले एखादा part देतेल, कि मा, एखादा instrument देल, एखादा instrument देल, एक्स मार्क करतेलने, आणि what is the name of the part which is marked as X, आशा प्रश्ण तुम्हाला एक्जाम में विचार ने जाने जाने ची चांसेस आहेत, तर जहोड़े काई तुम्हा कड़े figures आहेत, जहोड़े आपल्या कड़े topics आहेत कि मा, जहोड़े कि मा, आपल्या, आपल्या टेलिग्राम चैनल वरती आशा फिगर पोस्ट करत आहोत, आशा फिगर आणि ता फिगर मदे जोड़े काई पार्टस है ताची नावो, करण आशा प्रश्ण तुम्हाला एक्जाम मदे विचार ले जाओ शक्ता, तर आपल्या माय गवर्मेंट्ट्राक आप वर्जाची लिंक डिस्क्रिप्शन मदे आहे त्यावरती हे सर्वक कोर्से से जाहे त्यावलेबल आहे, फिटर टर्नर ची टेस्सरीज आहे तेचा मदे 15 फुलेंड टेस्ट आहे पन्ना सब्जेक्ट वाइस टेस्ट आनि 15 मिक्स्ट प्राक्टिस टेस्ट ठीके हे फिट सोलूशन तुम्हाला मिलती हुठे फिरन फिटर आनि टर्नर चा टेस्सरीज मदे त्याचा सोब तर्ज मोस्ट ली आस्क प्रीविएस से एंसी क्यूज आहे तेचा मदे फिटर टर्नर जब पास 1000 प्लस एंसी क्यूज आपन सब्सक्राइब तर्ज मोस्ट प्लस प्लस टिथे अप्लोड के लेले आहे त्यके जन्ना जन्ना कोर्स साथी एंडूल करें साहे तो तैन्नी बिफोर संडे बिफोर 16th October या कोर्स साथी एंडूल करूँ शक्ता बिकॉज आत्ता जी प्राइज आहे ती रिड्यूस्ट प्राइज आहे अनी 17 पासना परत तुम्ची जी प्राइज आहे ती ओरिजिनल प्राइज इथे यह उन जाहे तर्च मोले लवकरात लवकर तुम्ही या कोर्स साथी जी का हे खाय क्रेक्ट्ट आंसर्सरा सेल तुम्हाला अज़तात तुम्हाला वांतता थ bakery्कमेंद करता तुम्हाल को हुशात तुम्ही तो सीं करेक्ट्ट आहे रिंगेज रिंगेज आहे ही तो कशा साथी यूज करतो आपन रिंगेज is also referred as plain cylindrical ringage आपन तेला plain cylindrical ringage सुधा मनतो they are used to check the outside diameter limit on the manufactured parts मनजे outside diameter check करना से आपन कशाचा यूज करतो रिंगेज प्रत्यक गेज अन्टाचा यूज कशा साथी यूज करना से आपन रिंगेज सा यूज करतो when they are used to check a part directly the cylindrical ringages are referred to as go and no go go मनजे काए to check the upper limit of the part आपन नोगो मनजे काए to check the lower limit of the part ठीक है यह जाल रिंगेज बदल आज नेक एक्जाम मदे या रिंगेज वर्टे सुद्धा प्रश्न विचाला जात्तो मंजे filler gauge filler gauge is a tool which is used to measure the gap width हे लक्षा थेवा gap measure करना से आपन filler gauge सा यूज करतो एक्जाम मदे बर्याच वर्ट प्रश्न विचाले लेला है कि विच गेज is used to measure the gap width थे लक्षा थेवा filler gauge filler gauges are mostly used in engineering to measure the clearance between the two parts एक था clearance सुद्धा हाश अब यूशकता तुमाला clearance measure करना सारी सुद्धा filler gauges यूज करतो आपन like spark plug मदे gap जासता था चाहिए यूआ bearings clearance gap between the meeting parts ये स्टर्व आपन कशाम मुणे मिजर करतो आप फिलर गेज आशा प्रकार चाह दिसता थे filler gauge यूज कांसे टो आपन नंबर आप स्मॉल लेंच अफ तील हेस्टील आसला था स्मॉल लेंच अफ स्टील्स अफ डिफ्रेंट थीकनेश विद मीजरमेंट्स मार्क अउन इच पिसे अचाम दे लिले लाए बगा यहाची थीकनेश कीति यहाची थीकनेस कीति तर थाचा मुले आपन विद थेलप अब देज वी कैन मीजर्द गाप वेर्स कियोंअ क्लिरंस क्लिरंस बीत्विन दि मेटिंग पाट्स दसलेखी एक स्पार्क प्लग चा गाप आसो योज़्स तू चेक दी एक्विदेिस मोज़े रॉब मज़े लीदर प्लरू गेज़ी ॉिछा ये रूब प्लागेज चेको ते अपर-लिमि orgl डिंगेज रिंगेज कर साथी आउटर डामेटर प्लगेज कर साथी इनर डामेटर ठीके प्लगेज कर साथी इनसाद डामेटर next question question number seven which material is used to clean the slip gaug slip gaug clean करना साथी कुछलर माटेरियल आपन यूज को तो wax kerosene soluble oil की carbon tetra chloride correct answer काया सहल which material is used to clean the slip gaug करेक्ट आंसर मही कासल तुम्हालत कमेंट वक्स में कमेंट करूं सांगो शक्ता वीडियो पॉस करा अनि कमेंट करा और अनि है आपन प्रोटक्टर स्लिब यूस करतों अन एक्पोस्ट फेसे आफ्टर यूस द श्लिब यूस विद आकार्बन टे राउन अन अपलाया करतों जैकी राउस पासंते प्रोटक्शें भाव महनुद बिफोर यूज रिमुव दे पेट्रोलियम जेली विद दे कार्बन टेट्राक्लोराइड और यूज चमयस लेदर तु वाइब दी सर्फिस ठीके तर करेक्ट आंसर काया से लिया क्वेशन से कि कुठला मटेरियल यूज करतो तो क्लीन तो क्लीन मंटला क्लीन मंटला तर कार्बन टेट्राक्लोराइड और रस्ट पासवन प्रोटेक्शन करें चासे न्तर काया आपन यूज करतो पेट्रूलियम जेली दोनी प्रेशन लग्शाट्ट हुआएथ दोन प्रेशन मेभी बनूशक्ता त एक्जाम मदे विचाला सुद्धा जाना रिमूव करना सेटी कार्बन टेट्राक्लोराइड वापर करतो और फाइनली जे वाइप करना सेटी आपन चमईस लेदर चा यूज करतो क्वेशन नमबर एट विच माटेरियल इस तू वाश ओफ दो लैपिंग प्लेट आफ्टर चार्जिंग जे लैपिंग प्लेट्स असता तो त्याला वाश ओफ करना सेटी आपन खुटलो मटेरियल यूज करतो ओईल केरोसीन कुलन्ट ओविल की पेट्रूलियम जीली ओप्शन काया सेल क्वेशन नमबर एट चा करेक्ट आंसर जाया सेल तुम्हाला डेली मिलत जातिल अजिए जर आवड़ात थाल वीडियो वीडियो तो नकीस लायक कराएजने कुण मआला सुद्धा समझल की कुणा मझे स्था था हैका नए ऍहापिंग प्रोसेस मन्ज़ेका कि एक फिनिशिंग प्रोसेस अपन फोर्म करतो तहल पबंट लेपिंग प्रोसेस परपस का इंप्रूज ली जोवेटिकल अकुरसी नंबर एक नंबर दोन काया है, रिफाइन दी सर्फेस्ट फिनिश, नंबर तीन असेस्ट इन अचिविंग हई डिगरी ऑफ डिमेशनल अकुरसी असत, इट इंप्रूब्स दे क्वालिटी ऑफ फीट तीन इंप्रूटी अप्रूटी अप्रूटी अगेंस्ट दे-लाप चाज्ट विद लापिंग कंपांड पवस्टता तुम्हीं वक वक पीस सा सरफेसा है आणि हेज आए ते-लाप चार्ज आए लापिंग प्लेट आए हे लापिंग कंपांड सास्ता थर रबिंग यह स्माल अमांट्ट अफ मटेरियल और रिमूड बाइर अपन वेखला रब करतो अगेंस दी लाब चार्जड विद लभिग कंपोंड लपिंग कंपोंड मजे काया थे की fine abrasive particles suspended इन वेहिकल सचाइज पैन अप्र फिन अप्रिं अप्ले कन गरी से अश्ञमें से fine abrasive particles अश्ञमे अपन रब करतो वाब थे को before the charging and after charging the plate wash off all the loose abrasives using kerosene जे loose abrasives दसते तल आपन wash off करेला पाहे जा कशाच चा साहियाने kerosene चाहियाने then place the work piece on the plate and move along the across covering the entire surface area of the plate when carrying out fine lapping the surface should be kept moist with the help of kerosene आपन लापिंग जाला नंतर सुधा जे surface area lapping it should be kept moist with the help of kerosene to correct answer काहे जाचल ही थे which metal is used to wash off the lapping plate after charging कुछल आपन यूसकरतो तो kerosene option B will be the right answer next question question No.9 which finishing process have a high degree of dimensional accuracy filling turning grinding की lapping काहे जाचल विच प्रोसेस्स हाव थाइड़ीडियो ऑप्ताज आपन पहलेला है lapping option D correct answer is a lapping purpose and assist in achieving high degree of dimensional accuracy because it is a purpose of lapping process correct answer option D lapping process have high degree of dimensional accuracy next question number 10 Which is the abrasive is used for lapping soft steel and non ferrous metals lapping of silver abrasive gives us a for lapping of soft steel and non ferrous metals option a silicon carbide option b diamond option c boron carbide के option d fused alumina चार options जाते सगड़े abrasives आहे आपन यूज करतो कशा मदे lapping process मदे ठीके the lapping process मदे abrasives विचार ले तुम्हा lapping process मदे कुट-खुटल अबरेस विचार ले तर silicon carbide diamond boron carbide आनी fused alumina हे स्थर्व अबरेस आपन यूज करतो विचार ले के soft steel अगी non-ferrous metal साथ आपन खुटल अबरेस विचार ले तुम्हार ले सी फिर्सली हे चार आपन अबरेस विचार ले तुम्हार आपन पहलेले abrasives of different types are used for lapping they are commonly used abrasives are silicon carbide aluminum oxide boron carbide आनी diamond diamond लक्षा टेवा सरवात hardest abrasive है hardest metal है aluminum oxide बदल पहा aluminum oxide is a sharp and tougher than silicon carbide aluminum oxide is used in unfused and fused form दोनी form मेद आपन यूज करता aluminum oxide ला unfused form मेदे सुधा अनी fused form मेदे सुधा अनी fused form मेदे सुधा unfused alumina removes stock effectively and it is capable of obtaining high quality finish and fused alumina is used for lapping of soft steels and non-ferrous metals so correct answer काया सलीथे option D तुम्हा की fused alumina आपन यूज करतो for lapping soft steel आनी non-ferrous see aluminum oxide याचा आपन दोन form मदे यूज करतो एक तो fused form मदे आनी non-fused form मदे तो fused form कशा साथ यूज करतो आपने soft steel आनी non-ferrous साथ यूज करतो आनी non-fused form मदे जास्त स्टॉक रिमोह होतो रिमोह स्टॉक एफेक्टिवली आपने इस केबड़ आपनें high quality finish आनी alumina oxide लक्षे टवाइड इस शाफ और तफर दन silicon carbide boron carbide बहाँ this is an expensive abrasive चर्वात expenses जा विचाले इसा प्रस्ण विचाले दाऊ शप्धिकेंश्य अब्रेज उकूटला है तो boron carbide लक्षे टेवा विचीज नेक्स्ट्ट्टू डामड इंद हार्डेस हार्डेस चा मानाने जा विचार केला तो सर्वात हाड कूटला है diamond सब्सक्राइब जास्त डायमंड जाला नते चान अंतर सेकंड नंबर ला कोड़ना ची बारी याना थो बोरॉन कारबाइड ची ठीके एकते एक्सपेंसिव आहया ने सेकंड तुदी diamond in the in the hardness it has excellent cutting properties because of the high cost it is used only in the specialized application like dyes and gauges इकते cost हाया है थामस only for specific application मदे बॉर्ण कारबेड आपन यूस करतो diamond पहा being the hardest of all material is used for lapping tungsten carbide एक लक्षा थेवा हाप प्रश्न एक्जाम मदे विचला जाओ शकते कि tungsten carbide ला लापिंग करना साथी कुछल अब्रेजिव मटेल यूस करतो तो diamond यूस करता पर rotary diamonds labs are also prepared for accurately finishing very small holes which cannot be ground is all a diamond बदल तर ही अब्रेजिव जाहेत आपन जे व्यूस करतो lapping process मदे तो लक्षा थे वा soft steel और नॉन फिरस साथे आपन खुटले उसकुल तो fused alumina next question question number at home work साथी question आया हा सरवान साथी what is the purpose of key key to the purpose काया है to transmit talk to assembly purpose lock the assembly part permit clearance between the meeting parts तर काय करेक्ट आंसर आसे ल क्वेस्टन च या सरवानी कमेंट आक्स मेंदे कमेंट करूं सांगाया जाहे आणि जर तुम्हाला test series कि मां mcq sets एंडॉल करया जासे तुम्हीं लोकरत लोकर मंजे 16th October चा आथी तुम्हीं एंडॉल केला तुम्हाला हे जर कोर्से साहते reduced price मदे मिलना राहे तर पाउश्कता तुम्हीं फीटर टलना चा टेस्सरी जाहे फीटर टलना चा मोस्ट इंपोर्टन mcq जाहे वेल्डर ची टेस्स दहा फूलन टेस्ट प्लस साहसे mcq जाहे मेंवी मेकानिक मोटर वेकल चा 1000 प्लस तुम्हाला मोस्ट इंपोर्टन mcq मिलना राहे मशिनिस्ट साथी दहा फूलन टेस्ट मेकन मेकनिक डिजल साथी सुद्ध दहा फूलन टेस्ट अबलेबल आहे तर अगेन सरवान साथी कॉमन असनार अपार्ट मंच का इंडस्ट्री 4.0 एडवांस मॉडूल्स अन लेटेस्ट टेकनोल सरवाणनी आप इंस्टोल करा अनि या कोर्स साथी अंडलो करू शकता अनि अजुन परें तो तुम्ही चैनल ला सब्सक्राइब नसल करें तो सब्सक्राइब करून बेल अकॉन प्रेस करा जैने करून अशास परकार चे वीडियो अप्डेट्स तुम्हार मिला जातिल आन वीडियो तुम्हार मिला प्रेस करें ने साथी आखी चैनल आए बाचे वाल्गन सूल करून थे घ्यू यू य।